Hello everyone, how are you all? Welcome to Muft Study. Uh, so students, this is the video for class 7th, chapter number 4, photosynthesis. Class seven की सीरीज़ की uh, मैं पिछली तीन चैप्टर की videos plus chapter number six excretory system explain कर चुकी हूँ। तो पिछले तीनों चैप्टर के वीडियोस एंड चैप्टर सिक्स अगर आप देखना चाहते हैं तो वो सभी आपको क्लास सेवन की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। आज के इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर फोर का Part1 डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि कितने पार्ट्स में ये वीडियोस बनेगी and the last part will be the test yourself solution. फटाफट अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें और अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर करें। आज के इस चैप्टर में हम Photosynthesis के बारे में पढ़ने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, Photosynthesis आप सभी जानते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। क्लास फाइव से आप पढ़ना शुरू करते हैं कि Photosynthesis क्या है। अगर मैं एक नॉर्मल टर्म में बात करूं तो पेड़ जो अपना खाना बनाते हैं, पेड़ों का जो खाना बना-, बनाने का प्रोसेस है उसको हम Photosynthesis कहते हैं, राइट। तो चैप्टर में हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, उससे पहले की कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। तो स्क्रीन पे आप अपनी ICSE Srijan biology by Veer Bala Rastogi की बुक देख रहे हैं। इसमें हम Photosynthesis, इसके बेसिक प्रोसेस क्या हैं, लीफ के बारे में पढ़ेंगे कि लीफ को फोटोसिंथेटिक ऑर्गन क्यों कहते हैं, stomata, the size of exchange of gases, factors जो Photosynthesis को अफेक्ट करते हैं, सिग्निफिकेंस क्या है Photosynthesis की, ग्लूकोज का क्या होता है and experiments related to the photosynthesis, uh, process, right. Uh, तो चलिए बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। Just a second. Okay, so you all know that living things, despite great diversity in shape, size, appearance, have basic common features such as, uh, all living organisms grow in size. Uh, मतलब ये कहा जा रहा है कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनमें बहुत डिफरेंसेस हैं। ग्रेट डाइवर्सिटी का मतलब क्या है, सब अलग-अलग तरह के हैं, ठीक है। किसी का शेप कुछ है, किसी का साइज़ कुछ है, किसी का अपीयरेंस कुछ और है, लेकिन जो एक कॉमन कैरेक्टर्स हैं सभी लिविंग थिंग में। अच्छा, आप लोगों को याद होगा कि आप लोगों ने जब लिविंग, अ, थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग के बारे में स्टडी किया होगा तो लिविंग थिंग्स वो सारी चीज़ें हैं जो, अ, जो ग्रो करती हैं, जिसमें ग्रो, जो ग्रो करती हैं, जो डेवलप करती हैं, ठीक है, वो सभी चीज़ें क्या होती हैं, लिविंग थिंग होती हैं। तो ये कॉमन फीचर्स हैं लिविंग थिंग के। वो जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं लिविंग थिंग के, वो क्या करते हैं, दे ग्रो इन साइज़, वो साइज़ में ग्रो करते हैं All organism multiply in number, मतलब वो अपने नंबर्स को बढ़ाते हैं। अगर दो प्लांट्स हैं तो उससे ज़्यादा और बढ़ेंगे, फिर उससे और बढ़ेंगे, दो एनिमल्स हैं तो और बढ़ेंगे। मतलब ये क्या है, ये रिप्रोडक्शन का प्रोसेस है। They produce their own kind, मतलब वो अपने ही जैसे और बनाते हैं। और इस प्रोसेस को बच्चों हम क्या कहते हैं, रिप्रोडक्शन कहते हैं। जब एनिमल्स या प्लांट्स या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने ही जैसे और ऑर्गेनिजम्स को प्रोड्यूस करते हैं। They respond to stimulus and adjust to change. Response to stimulus का मतलब है कि किसी भी एक्सटर्नल uh, जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई होती है उससे रिस्पॉन्स करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर uh, किसी एरिया में हम रह रहे हैं तो हम अपने टेम्परेचर uh, हमें क्या करता है, इफ़ेक्ट करता है। इसी तरह से प्लांट्स इफ़ेक्ट करता है उस उन, उन पे भी टेम्परेचर या सनलाइट की इंटेंसिटी। तो जो भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई है उसको उससे रिस्पॉन्ड करना। And adjust to change in their surrounding and environment, that is called adaptation. और इसके साथ साथ जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनकी क्या क्वालिटी है कि वो अडेप्ट करते हैं, अपने इन्वायरमेंट के हिसाब से ढलने की कोशिश करते हैं। तो ये सभी क्या है, कॉमन फीचर्स हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म के। To perform all these activities they need energy. अब भाई बेसिक सी बात है, लिविंग ऑर्गेनिज्म कोई भी काम करते हैं, कोई भी एक्टिविटी हो, चाहे जो ऊपर मेंशन है या इसके अलावा कोई भी एक्टिविटी, उसको करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें एनर्जी की ज़रूरत है। एनर्जी कम्स फ्रॉम फूड। और भाई जैसे अगर मैं बोल रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, तो I have that energy to speak, तभी तो मैं आपसे बात कर रही हूँ, तभी तो मैं चीज़ों को एक्सप्लेन कर पा रही हूँ। और अगर मेरे अंदर वो एनर्जी नहीं है तो मैं ये वर्क नहीं कर सकती हूँ। और अल्टीमेटली एनर्जी मुझे मिल कहाँ से रही है, जो भी मैं फूड खा रही हूँ। तो अगर आप लोग एक दिन अच्छा, अगर आप लोग एक दिन खाना नहीं खाते हो तो you feel डल, क्योंकि हमारी बॉडी में एनर्जी की कमी हो जाती है। तो जो एनर्जी आती है वो हमें कहाँ से आती है, फूड से आती है, जो हम खाना खाते हैं। Therefore all living organism carry out basic life process like nutrition, respiration, excretion, response and reproduction. तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनमें ये सभी प्रोसेस होते हैं। न्यूट्रिशन मतलब जो हम खाना खा रहे हैं, रिस्पायरेशन सांस लेने का प्रोसेस, एक्सक्रीशन मतलब जो हम बॉडी से अपने वेस्ट एक्सक्रीट आउट करते हैं, रिस्पॉन्स मतलब किसी भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रिस्पॉन्स करना, एंड रिप्रोडक्शन, और हम रिप्रोड्यूस भी करते हैं, अपने ही जैसे और ऑर्गेनिज्म को बर्थ देते हैं, ठीक है, अपने जैसे ओन काइंड को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये सभी क्या हैं, ये सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। You have studied in class 6 that animals take solid food from for obtaining energy. ठीक है, क्लास सिक्स में आपने ये स्टडी किया कि जो एनिमल्स हैं वो क्या करते हैं, सॉलिड फूड लेते हैं एनर्जी को ऑब्टेन करने के लिए। However green plants make their food by the process of photosynthesis. भाई ये आप जानते हो कि एनिमल्स क्या हैं, एनिमल्स कंज्यूमर्स हैं, है ना। क्लास फाइव में आपने ये चैप्टर पढ़ा होगा, क्लास सिक्स में आपने ये चैप्टर पढ़ा होगा कि प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स, ओमनीवोरस ये सब क्या होते हैं। तो एनिमल्स क्या हैं, ये कंज्यूमर्स हैं, ये कंज्यूम करते हैं, ये प्लांट्स डिफरेंट एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए, ये अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं। ठीक है, तो इनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो क्या हो जाता है, हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन हो जाता है। चीज़ों को रिकॉल करा करिए, जोड़ा करिए, जो पिछली नॉलेज है आपकी, जो प्रीवियस नॉलेज है उसको आपको छोड़ना नहीं है। ठीक है, सारी चीज़ें एक दूसरे से क्या हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। However, green plants make their food by the process of photosynthesis. अब जो ग्रीन प्लांट्स हैं वो अपना खाना दूसरे पेड़ों को खा के नहीं कंप्लीट करते हैं, वो अपना खाना खुद से बनाते हैं। और किस प्रोसेस से बनाते हैं, Photosynthesis के प्रोसेस से बनाते हैं। Therefore plants are called autotrophs. इसीलिए प्लांट्स को क्या कहा जाता है, इसीलिए प्लांट्स को ऑटोट्रॉप्स कहा जाता है। Nutrition in plant is called autotrophic nutrition. और ये याद रखिएगा कि वो ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद से बनाते हैं उनको ऑटोट्रॉप्स कहते हैं, और उनका जो न्यूट्रिशन है उसको क्या कहा जाता है, ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहा जाता है। ठीक है, इसी का कॉन्ट्रेरी क्या आता है, वो ऑर्गेनिजम्स जो अपने खाने के लिए किसी और पे निर्भर करते हैं, दूसरे पेड़ और या जानवरों पे डिपेंड करते हैं, उनको हेट्रोट्रॉप्स कहते हैं, और उनके न्यूट्रिशन को क्या कहते हैं, हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहते हैं। I hope ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड वीडियो को एंड तक के देखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए एंड जो भी आपकी क्वेरीज हो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ पे आप डायग्राम देख रहे हैं तो यहाँ पे एक लीफ बनी हुई है एंड आप ऊपर से देखिए सन की लाइट पत्ती पे आ रही है और लीफ पे लिखा हुआ है फूड, क्योंकि यहाँ पे खाना बन रहा है। अब कार्बन डाइऑक्साइड अंदर की तरफ जा रही है और ऑक्सीजन रिलीज हो रही है और वाटर इनटेक हो रहा है। तो बच्चों Photosynthesis का प्रोसेस क्या होता है आपको याद होगा, the process of photosynthesis in the leaf of green plant. जो हरी पत्तियां हैं यहाँ पे Photosynthesis का प्रोसेस होता है, मतलब इनको हम फूड फैक्ट्री भी कहते हैं क्योंकि पेड़ अपना खाना यहाँ बनाते हैं यूजिंग कार्बन डाइऑक्साइड। क्या क्या यूज़ करते हैं, carbon dioxide, water and sunlight, ये सारी चीज़ें यूज़ होती हैं Photosynthesis के प्रोसेस के वक्त। और प्रोडक्ट क्या होता है, oxygen gas is the product. Oxygen gas क्या होती है, रिलीज होती है। तो पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं जब अपना खाना बनाते हैं और उसके बदले में हमको क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। अभी आगे हम इसको और डिटेल में पढ़ते हैं।
Photosynthesis Greek word क्या है? फोटो, जिसका मतलब होता है लाइट प्लस सिंथेसिस, ठीक है। सिंथेसिस का मतलब होता है कंबाइनिंग, ठीक है। लाइट क्या कंबाइनिंग रिएक्शन है, जब लाइट कंबाइन करती है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के साथ तो क्या प्रोडक्ट बनता है? Glucose and oxygen. Photosynthesis is a process by which green plants, green parts of plants make food from carbon dioxide and water with the help of chlorophyll, green pigment and, and, and energy from sunlight. अब देखिए इसमें क्या लिखा है, Photosynthesis is a process, ये वो प्रोसेस है बाय which जिसके ज़रिए green parts of the plant, मतलब Photosynthesis जितने भी प्लांट्स के ग्रीन पार्ट्स होते हैं वहाँ पे Photosynthesis हो रहा होता है। 99% Photosynthesis का प्रोसेस पत्तियों में होता है, लेकिन उसके अलावा भी जो ग्रीन पार्ट्स हैं वहाँ पे भी होता है। Make food from carbon dioxide, वो अपना खाना बनाते हैं किससे? कार्बन डाइऑक्साइड से एंड वाटर, ठीक है। They use carbon dioxide and water with the help of chlorophyll. अब देखिए क्लोरोफिल क्या है? क्लोरोफिल वो ग्रीन कलर का पिगमेंट है जो बे-, जो पेड़ों में प्रेजेंट होता है। अब प्लांट्स के अंदर क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट एक ऑर्गन होता है, आपको अगर याद हो तो उस क्लोरोप्लास्ट में ग्रीन पिगमेंट प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से पेड़ों का कलर हरा होता है। तो Photosynthesis में उसका भी यूज़ होता है and energy from the sunlight. तो इन सभी चीज़ों को यूज़ करके एक प्लांट क्या करता है? ग्लूकोज और ऑक्सीजन बनता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? Photosynthesis कहते हैं। During photosynthesis glucose is synthesize and oxygen is release. मतलब क्या होता है? ग्लूकोज का सिंथेसिस होता है और ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है under the presence of sunlight and chlorophyll. ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद कर लीजिए, अपने बुक में मार्क कर लीजिए, हाईलाइट कर लीजिए। ओके, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। During photosynthesis solar energy is trap by chlorophyll. अभी मैंने बात करा ना कि क्लोरोफिल का यूज़ होता है, तो क्लोरोफिल का क्या काम है? क्लोरोफिल क्या करती है, जो सूरज की एनर्जी है उसको ट्रैप करती है and change into the chemical energy, और उस सन एनर्जी को वो किस में कन्वर्ट कर देती है? केमिकल एनर्जी में, in the form of glucose. The glucose thus prepared is distributed to different parts of the plant. फिर उसके बाद एज अ रिजल्ट ग्लूकोज बनता है जो कि पेड़ों के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में चला जाता है यूज़ के लिए, और जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है वो स्टार्च के फॉर्म में क्या होता है? स्टोर हो जाता है। ठीक है, समथिंग मोर देख लेते हैं। Something more, solar energy is the only source of energy for all living beings on earth. ये बात तो आप जानते हैं कि जो प्राइमरी सोर्स है, जो अल्टीमेट सोर्स है एनर्जी का, वो क्या है? सूरज की रोशनी है। तो सूरज की रोशनी एक एकमात्र पहला सोर्स है, मतलब अल्टीमेट सोर्स है जहाँ से एनर्जी मिलती है सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को। Photosynthesis occur in the green cells of leaves. Photosynthesis का प्रोसेस कहाँ होता है? जो ग्रीन सेल्स हैं लीव्स की, जो ग्रीन पार्ट है उसमें होता है। Photosynthesis also take place in other green parts of the plant, for example green stem. तो मैंने अभी आपको बताया था ना कि लीव्स के अलावा, स्टोमेटा के अलावा भी जहाँ पे ग्रीन पार्ट्स होते हैं प्लांट के, वहाँ भी Photosynthesis का प्रोसेस हो रहा होता है। Okay, in desert plant where leaves are modified into spines. आपको पता है ना जीरोफाइट प्लांट्स में क्या होता है, पेड़ों का जो रेगिस्तान में पेड़ होते हैं उनके पत्ते कांटों में तब्दील हो जाते हैं, कांटों में कन्वर्ट हो जाते हैं ताकि पानी का लॉस ना हो। तो the stem becomes green for photosynthesis. तो ऐसे जब उनके जो पत्ते होते हैं वो कांटे बन जाते हैं तो Photosynthesis का प्रोसेस कहाँ होगा? तो उनका Photosynthesis का प्रोसेस कहाँ होता है? उनके तनों में होता है, क्योंकि उनके तने क्या होते हैं, वो ग्रीन होते हैं और उनमें ही Photosynthesis का प्रोसेस हो रहा होता है। उम्मीद है कि सारी चीज़ें क्लियर हैं बच्चों। अगर कहीं पे भी कोई कन्फ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूँ एंड अलग से आपके लिए उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए छोटा सा वीडियो बनाऊँ। ओके, आगे बढ़ते हैं। Basic process, process of photosynthesis. अब जो Photosynthesis का बेसिक प्रोसेस है उसको डिस्कस कर लेते हैं। Chlorophyll trap light, traps light और solar energy and become energise. ठीक है, तो सबसे पहले क्या होता है कि जो प्लांट में क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल है वो सूरज की रोशनी को ट्रैप करता है और वो चार्ज्ड हो जाता है। This energy is used in splitting of water molecules into H plus and OH minus radical. फिर क्या होता है, ये जो एनर्जी क्लोरोफिल में आ गई सूरज की एनर्जी से केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गई, वो यूज़ होती है वाटर का मॉलिक्यूल। तो आपको पता है वाटर का मॉलिक्यूल का फॉर्मूला क्या है, एच टू ओ। अब एच टू ओ उस एनर्जी से एच प्लस और ओ एच माइनस आयन में कन्वर्ट हो जाता है। तो जब ये वाटर मॉलिक्यूल टूटता है तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को कहते हैं photolysis of water. Okay, oxygen, अब उसके बाद देखिए क्या होता है, oxygen from O H minus radical is release into the air. फिर क्या होता है कि ओ एच माइनस आयन जो बने हैं ये, अब ये तो एक तो नहीं होते, बहुत सारे ये बनते हैं, उसमें से जो ऑक्सीजन होता है वो रिलीज़ हो जाता है। ठीक है, उसमें से ऑक्सीजन एयर में रिलीज़ हो जाता है। Hydrogen combine with carbon dioxide to form glucose.
ठीक है, और जो उसका हाइड्रोजन है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंबाइन होके क्या बनाता है, ग्लूकोज बनाता है। Glucose is used by the cell as a source of energy and also in the synthesis of starch. ठीक है, ग्लूकोज एनर्जी के जैसे, जब वो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में जाता है तो वो सोर्स ऑफ एनर्जी है, पेड़ों को वहाँ से ताकत मिलती है और सिंथेसिस ऑफ स्टार्च में भी यूज़ होता है। ठीक है, लेटर ऑन वो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है। Extra glucose is store in the form of starch in different parts of plants. और जो भी एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है वो क्या होता है, वो आपका स्टार्च के फॉर्म में स्टोर हो जाता है in different parts of plant. ठीक है, तो I hope ये जो Photosynthesis का प्रोसेस था ये पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बताइए। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं लीफ के बारे में कि लीफ एक फोटोसिंथेटिक ऑर्गन क्यों कहा गया है। तो अगर अब तक के आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी तो आप समझ गए होंगे कि लीफ को फोटोसिंथेटिक ऑर्गन क्यों कहा गया है, क्योंकि पत्ती में ही Photosynthesis का प्रोसेस हो रहा होता है। ठीक है, तो photosynthesis occur in green parts of the plant. जितने भी पेड़ के ग्रीन पार्ट्स होते हैं वहाँ पे Photosynthesis होता है। Leaves are the main photosynthetic organs. लेकिन ज़्यादातर जो Photosynthesis का प्रोसेस है वो कहाँ हो रहा था, हो रहा है बच्चों, Photosynthesis, सॉरी लीव्स में। Photosynthesis also occur in the cells of green stem. इसके अलावा ये हम ऊपर बात कर चुके हैं कि ग्रीन स्टेम्स में भी Photosynthesis का प्रोसेस होता है। Leaf have following adaptation to carry out photosynthesis. अब पत्तियों में कुछ खास चीज़ें होती हैं Photosynthesis के प्रोसेस के लिए, उसको हम डिस्कस करेंगे। All green cells have chlorophylls. जितनी भी पत्तियों में ग्रीन सेल्स हैं उनमें क्लोरोफिल है। The photosynthetic pigment to trap solar energy. और आपको पता है कि क्लोरोफिल क्या है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है जो कि सूरज की एनर्जी को ट्रैप करता है, जो कि वाटर मॉलिक्यूल को ब्रेक करने में यूज़ होती है। Chlorophyll is contained in the chloroplast. ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है। क्लोरोप्लास्ट एक ऑर्गन है, अ, मटर के दाने के जैसा एक ऑर्गन होता है, उसमें ये प्रेजेंट होता है। So chloroplast are the actual sites of photosynthesis in the cell. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको हाईलाइट ज़रूर करिएगा और मेमोराइज करके रखिएगा कि एक्चुअली Photosynthesis पत्तियों में कहाँ हो रहा होता है। तो chloroplast are the actual sites for the photosynthesis in the cell. Leaves have broad and flat surface to absorb sunlight and carbon dioxide. पत्तियां कैसी होती हैं? चौड़ी और चपटी, ताकि सूरज की रोशनी और कार्बन डाइऑक्साइड गैस अच्छे से वो अब्जॉर्ब कर सके। They are arrange at the right angle to the solar rays so that maximum area is expose और एक्सपोज्ड। और पत्तियां इस तरह से अरेंज्ड होती हैं ताकि वो सूरज की रोशनी के 90 डिग्री के एंगल पे पड़े, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी वो ट्रैप कर सके।
Leaves have stomata uh, stomata for the entry uh, for the entry of carbon dioxide needed for photosynthesis and for the exist of oxygen produce during photosynthesis. और आपको पता है कि पत्तियों पे छोटे छोटे माइन्यूट पोर्स होते हैं, ओपनिंग होती है, जिनको हम क्या कहते हैं, स्टोमेटा कहते हैं, जो sites of exchange of gases जिनको कहा जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसी से पत्तियों में अंदर आती है और ऑक्सीजन गैस उसी से पत्तियों के बाहर जाती है। ठीक है, उसके अलावा the large intercellular spaces between the cell of spongy parenchyma help in easy diffusion of carbon dioxide to every cell. ठीक है, अगर उसके लीव्स के अंदर की बात करते हैं तो वहाँ पे जो स्पॉन्जी पैरेन्काइमा है उनमें इंटरसेलुलर स्पेस इतना है कि कार्बन डाइऑक्साइड आराम से डिफ्यूज़ हो जाती है हर सेल में। The vein in the leaves contain both xylem and phloem. और इसके साथ साथ कि जो वेन्स होती हैं पत्तियों में उसमें जाइलम फ्लोएम दोनों प्रेजेंट होते हैं। Xylem provides water to every cell in the leaves. ठीक है, जाइलम क्या करता है, हर एक सेल को पानी पहुंचाता है, और फ्लोएम क्या करता है, खाना जो बन रहा है उसको ट्रांसलोकेट करता है अदर पार्ट से। तो ये सभी मॉडिफिकेशन होते हैं लीव्स में। अच्छा, ये देखिए मैं जो आपको बता रही थी क्लोरोप्लास्ट का ये डायग्राम है, इसके अंदर क्लोरोफिल होता है और ये लीव्स में आपके प्रेजेंट होता है और इंटरसेलुलर स्पेसेस यहाँ पे दिखाई गई हैं। तो इस डायग्राम को अपनी बुक में ध्यान से देखिए। स्पॉन्जी पैरेन्काइमा की स्पेसेस, क्लोरोप्लास्ट, इस तो इसलिए लीव्स में जो Photosynthesis का प्रोसेस है वो आसान होता है। ठीक है, एक्टिविटी वन देख लेते हैं। To observe stomata on the under surface of leaf. पत्ते के नीचे वाले हिस्से में आपको स्टोमेटा को ऑब्जर्व करना है। लोअर सरफेस जो होता है वहाँ पे स्टोमेटा ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। तो ये डायग्राम आप देखोगे तो ये गार्ड सेल्स हैं and this is the stomatal opening. ये सभी क्या है, स्टोमेटा है। स्टोमेटा के बाहर जो काजू के जैसी या बीन के जैसी जो सेल्स हैं इसको गार्ड सेल्स कहते हैं। ठीक है, take a clean glass slide and put a drop of water in the centre. Take a fleshy fresh leaf and peel off the epidermis from its lower surface. Place the peel on a drop of water on the side and cover it. मतलब आपको एक पत्ता लेना है और उसको थोड़ा सा उसका एपिडर्मिस को हटा करके बहुत ध्यान से उसको वाटर ड्रॉप डाल के कवर स्लिप से ढक करके आप ये माइक्रोस्कोप में ही ऑब्जर्व कर पाओगे और अंडर the microscope आपको ये ऑब्जर्व करना है। तो आपको इस तरह के अपर्चर्स दिखाई देंगे, तो आप स्टोमेटा को ऑब्जर्व कर सकते हो। ठीक है, तो जब आपके स्कूल खुल जाएंगे तब आप ये एक्सपेरिमेंट देख सकते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे Stomata the site of exchange of gases, opening and factor affecting, ये सारी चीज़ें हम Part1 में डिस्कस करेंगे अलॉन्ग विद द एक्सपेरिमेंट्स जो भी दिए हैं। उससे पहले आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सारा सोल्यूशन भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए। And thank you everyone for watching the video, have a great day, bye bye everyone.